Hi Everyone, तो Friends, क्या आपको भी GST Department से आ रहे हैं, ये दो तरह के SMS और आप समझ नहीं पा रहे हैं कि क्या करना है, ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में अधिकतर GST Taxpayers को GST India की तरफ से मिले हैं, ये दो तरह के Messages जिनें लेकर सभी GST Taxpayers बहुत परिसान हैं, बहुत सी queries कर रहे हैं कि क्या करें, क्या actions लें इन Messages के लिए, Friends, जैसे कि इन Messages में न तो किसी GST Taxpayers का नाम है, और नहीं कोई GSTIN mentioned है, यदि कोई Mobile Number एक से ज़्यादा GSTIN के under registered हो, तो यह समझना मुस्किल है कि यह किस GSTIN से related message है, और इन Messages से related कोई भी email communications नहीं मिली है, और नहीं portal पर कोई update है, same messages सभी GST Taxpayers को मिल रहे हैं, हमने इसके लिए jurisdictional officer से भी बात की है, उन्होंने अपनी opinion दी कि इन Messages को आप ignore कर सकते हैं, reply नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन इन Messages को ध्यान में रखते हुए, कुछ precautionary steps आप जरूर से उठा लें, तो आईए Friends, आज की इस व Friends, बने रहीएगा हमारे आज की इस वीडियो के साथ, Friends, मैं हूँ Amit, और आप देख रहे हैं, Expert Info Media, Taxes and Compliances से related सभी latest updates और helpful video tutorials को देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे, तो इसे like और share जरूर से कीज तो यह message आया है GST India की तरफ से, जहां पर लिखा हुआ है, Dear Taxpayer, the ITC for the domestic purchases for October to December 2018 claimed in GSTR 3B exceeds Rs.1 lakh when compared with the credit available in GSTR 2A, यानि कि October से December 2018 के लिए फाइल किये गए, GSTR 3B में आपके द्वारा जो ITC claim किया गया है, उसे अगर GSTR 2A से compare किया जाए, तो वह 1 lakh रुपे से अधिक का है, Friends, आप GSTR 3B में अपनी purchases पर ITC को claim करते हैं, और जब आपकी purchases से related आपके supplier के द्वारा GSTR 1 फाइल किया जाता है, तो वह so होता है आपके GSTR 2A में, और जब आपके GSTR 2A में so हो रहा, ITC का amount नहीं match होता है, आपके द्वारा claim किया गए GSTR 3B में, ITC के amount के साथ, तो इससे related या mismatch का message आ रहा है, इसके लिए आप ये कुछ steps उठा सकते हैं, Friends, सबसे पहले, अगर ये mistake आपकी अपनी तरफ से हुई है, तो आप check करें, कि कोई purchase के ITC को आपने GSTR 3B में so किया है, या नहीं, कहीं वह miss तो नहीं हो गया है, या फिर गलत amount तो so नहीं किया गया है, अगर ऐसा है तो इस related mistakes को आप next GSTR 3B में filing के दोरान ठीक कर लें, second, अगर ये mistake आपके supplier की तरफ से हुई है, तो आप check करें, कि आपके दोरा जो purchase की गई है, उससे related ITC का amount GSTR 2A में so हो रहा है या नहीं, अगर वह so नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब आपके supplier ने आपको की गई supply से related details, उनके GSTR 1 में so नहीं की है, या फिर आपको की गई supply किसी दूसरे GSTR 1 में so कर दी गई है, आपके supplier के दोरा, तो ऐसे में, आप अपने supplier को insist करें, उससे follow-up करें, कि वह अपने GSTR 1 को comment करके, आपको की गई supply से related tax invoice को properly so करें, जिसे की ITC का amount आपके GSTR 2A में correctly reflect करें, और या mismatch खतम हो Friends, इसके बाद अगर second message की बात करें, तो यह message भी आया है GSTR India की तरफ से, जहां पर लिखा हुआ है, Dear Taxpayer, You have under-reported tax liability in GSTR 3B as compared to GSTR 1 by more than 1 lakh for October to December 2018, please take corrective action, यानि कि आपके दोरा, October से December 2018 के लिए, फाइल किये गे GSTR 3B में, sales और tax की liability so की है, उसका amount, इसी period के लिए, आपके दोरा, फाइल किये GSTR 1 में, outward supply और tax liability के amount के साथ, match नहीं हो रहा है, और 1 lakh रुपे से कम की tax liability, under report, यानि कि sort report की गई है, जिससे related, आपको corrective actions लेने के लिए कहा जा रहा है, तो Friends, इस message से related, ये कुछ precautionary steps आप ले सकते हैं, सबसे पहले, आप चेक करें कि आपने October to December 2018 के लिए, किसी outward supply या फिर sale के amount को GSTR 3B में तो so कर दिया है, लेकिन GSTR 1 में so करना भूल गए हैं, तो उसे next filing period के लिए file के जारे GSTR 1 में properly so करें, और अगर कोई outward supply या sale, आपने अपने GSTR 1 में so कर दी है, लेकिन उसे GSTR 3B में so करना भूल गए हैं, या गलत so की है तो आपको अपने next GSTR 3B की filing के दौरान उस sale के amount को ही करना है, और अगर sale access so की गई है, तो उसे आप reverse कर लें, और वहीं पर अगर outward supply यानि की sale और tax liability under report की गई है, तो फिर missed sale और tax liability से related amount को अपने next GSTR 3B के filing के दौरान so करके, उससे related GSTR का payment करें, वह भी interest के साथ, जिससे की outward supply और tax liability के amount में कोई भी mismatch नहीं आए, तो friends आप GSTR 3B के तरफ से आयोए इन दोनों messages के लिए ये कुछ steps ले सकते हैं, हमने एक कोसिस की, आपको GSTR 3B की इस latest update से aware कराने की, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है, तो इस वीडियो को जरूर से like करें, और उनके साथ इस व के लिए, thanks for watching, जय हिंद, वन्दे मातरम.